नमस्कार दोस्तों, Sandhu agrofarm YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आए हैं पलवल हरियाणा एग्रीकट कंपनी में। आज हम जानेंगे इनके साढ़े सात हॉर्स पावर के गोल्ड लाइट पावर वीडर के बारे में, जो कम से कम पेट्रोल में ज़्यादा से ज़्यादा खेत के काम करने की क्षमता रखता है। तो चलिए फटाफट मिलवाते हैं आपको शिवम भाई से और जानते हैं इनकी इस मशीन के बारे में।
जी, वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं अपने देश के सभी किसान भाइयों को मेरी और मेरी कंपनी एवीएस इंटरनेशनल की तरफ से नमस्कार। एवीएस इंटरनेशनल हमारा ब्रांड एग्रीकट, जो कि उद्देश्य रखता है अपने किसान भाई जो कि देश के कोने-कोने पर रहते हैं उन तक एक अच्छी अव्वल क्वालिटी की मशीन को देना और जिससे वह एक उन्नत फसल का उत्पादन कर सकें और अच्छी मशीनरी से कम मेहनत में अच्छी आमदनी कमा सकें।
अभी आपके पास में एक बहुत बेहतरीन पावर वीडर जो देखने में अट्रैक्टिव है ही, और मैंने इसका डेमो देखा, वो भी बहुत अच्छा लगा मुझे।
हाँ जी। हम्म, हम्म।
थोड़ा इस मशीन के बारे में बताइए।
जी, जैसा कि आप देख रहे हैं ये हमारा एग्रीकट का छोटा आती है, साढ़े सात एच पी गोल्ड लाइट इसका नाम है। पेट्रोल से ये चलता है। इसमें लगाए गए कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो इस मशीन को बहुत ही प्रोडक्टिव और बहुत ही सक्सेसफुल खेत में और फार्म में बनाता है। आप जैसे कि देख सकते हैं इसमें हमने एक तीन लीटर का पेट्रोल टैंक लगा रखा है। जैसा कि मैं आपको हुड के अंदर दिखाता हूँ मशीन के, इसमें लगभग तीन लीटर का पेट्रोल टैंक हमने लगा रखा है, जिसकी खपत लगभग 500 से 600 एम एल एक घंटे की रहती है। हैवी वर्कलोड पे भी ये ज़्यादा से ज़्यादा आपका 700 एम एल ले लेगा, जिसमें हैवी वर्कलोड में जैसे हम कहते हो बहुत ही हार्ड मिट्टी हो, जहाँ पे ड्राई लैंड जिसे कहते हैं, वहाँ पे जहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा आरपीएम की ज़रूरत होती है, वहाँ पे भी इसकी एवरेज लगभग 700 एम एल तक आ जाती है।
700 एम एल प्रति घंटा।
हाँ जी।
जी जी। तो ये बताइए कि इससे क्या-क्या हमारे किसान भाई कर सकते हैं?
जब हम पावर वीडर की मशीन की बात करते हैं तो पावर वीडर एक ऐसा इनोवेटिव मशीन है जो लगभग ट्रैक्टर के सभी काम करने की क्षमता रखता है। जैसे कि कई जगहों पे जहाँ पे बहु फसल उगाई जाती है, मल्टी क्रॉपिंग होती है, या फिर जहाँ पे खरपतवार होती है, खरपतवार जब दो फसलों, जब फसलों के बीच में खरपतवार होती है, फसलों का नुकसान करती है, उन खरपतवार को हटाने के लिए, और जहाँ पे जिन जगहों पे ट्रैक्टर जा नहीं सकता उन जगहों पे ट्रैक्टर की बजाय हम पावर वीडर का बखूबी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आपकी शुगर केन, गन्ने की, कपास की, और हॉर्टिकल्चर में जैसे आपकी सब्जियों की, और पहाड़ पहाड़ी क्षेत्र में जहाँ पे ट्रैक्टर की ट्रैक्टर चल ही नहीं सकता क्योंकि वहाँ पे आपकी स्टेप Farming होती है, ऐसी क्षेत्रों में पावर वीडर का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अब जैसे जैसे अवेयरनेस बढ़ रही है और ज़मीन के बंटवारे की वजह से ज़मीन फार्मर्स पे छोटी-छोटी रह गई है, उस पे ध्यान में रखते हुए हमारे नॉर्थ रीजन में और नीचे जाते हुए साउथ रीजन में भी पावर वीडर का चाल चलन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है।
अच्छा भैया, इसमें जैसे देख रहा हूँ पीटीओ शाफ्ट भी है, तो क्या आरपीएम रहते हैं इसके?
हाँ जी। यह मशीन हमारी 3600 आरपीएम पे चलती है। जो आप ये पीटीओ शाफ्ट देख रहे हैं, पीटीओ शाफ्ट ये डायरेक्ट क्रैंक शाफ्ट से जुड़ा रहता है बॉल बेयरिंग के थ्रू।
ये जो पीटीओ शाफ्ट है इसमें आप अलग-अलग तरीके के अटैचमेंट भी लगा सकते हैं। जैसे ट्रैक्टर के ट्रैक्टरों में स्प्रेयर मशीन होता है छिड़काव के लिए, वाटर पंप होता है सिंचाई के लिए, वैसे ही इस पीटीओ शाफ्ट में आप छिड़काव के लिए स्प्रे मशीन भी लगा सकते हैं और वाटर पंप भी लगा सकते हैं पानी की सिंचाई के लिए।
जी जी। अच्छा, जैसे छोटी मशीन है, जैसे पेट्रोल इंजन है इसमें, तो पेट्रोल इंजन इतना दमदार होगा कि ये खेत के लेवल पर काम कर सके, क्योंकि ज़्यादातर जो पेट्रोल इंजन होता है डीजल के मुकाबले तुलना में थोड़ा कम पावरफुल होता है, तो उस बारे में क्या कहेंगे आप?
हाँ जी। हम्म हम्म। जी, जब ये मशीन हमारी क्वालिटी वाइज और इसका जो इंजन है वो ड्राई लैंड पे टेस्टिंग इसकी हमने करवाई हुई है। जैसे कि आप खेत में सबसे ज़्यादा जो ड्राई लैंड होती है उसके बेसिस पर इसके ब्लेड्स, इसका इंजन, वो सब कुछ उसी को लेकर हमने इसकी पूरी टेस्टिंग कराई गई है। और यह मशीन सारे वो खेत के काम करने की क्षमता रखती है जो ट्रैक्टर करता है। जैसे अगर आपको जुताई करनी हो, बिजाई करनी हो, कटाई करनी हो आदि जैसे काम, जैसे कल्टीवेटर चलाना हो, आपको लेवलर चलाना हो, हल चलाना हो, ये सारे काम बहुत ही सक्षम पूर्वक हमारी मशीन करती है।
अच्छा भैया, इसमें अटैचमेंट मैं देख रहा हूँ आपके पास यहाँ रखी हुई है अभी, क्या क्या अटैचमेंट है थोड़ा इस बारे में बताइए।
हम्म हम्म। ये हमारे पास मशीन में कॉमन अटैचमेंट्स हैं। ये अटैचमेंट सारी जो फार्म को बिल्ड करने में, मतलब कि खेत को तैयार करने में यूज़ होती हैं।
हम्म हम्म।
जैसे कि हमारा पल्ट, मल्टी पलटू हल हो गया, डबल प्लाव हो गया, लेवलर हो गया और कल्टीवेटर।
हम्म।
ये चार एक कॉमन अटैचमेंट है जो ट्रैक्टर के अलावा पावर वीडर में भी और खेत तैयार करने में कॉमनली यूज़ होते हैं।
हम्म हम्म।
तो ये सारे अटैचमेंट सक्सेसफुली इस मशीन में आप वर्क कर सकते हो।
जी जी। जी। अच्छा भैया, थोड़ा बात करते हैं इसके प्राइसिंग की। छोटी मशीन है तो थोड़ा इसके प्राइसिंग के बारे में बताइए, क्योंकि इकोनॉमिकल रहती है और छोटे किसान की बड़ी मशीन कहा जाता है इसे, थोड़ा प्राइसिंग के बारे में बताओ।
जैसा कि आपको पता है साढ़े सात एच पी है, इकोनॉमिक मशीन है। जैसा आपने बताया कि छोटे फार्मर्स के लिए एक बड़ी मशीन है, तो हमने इसका जो प्राइस रेंज है वो भी इकोनॉमिकल ही रखा है, अफोर्डेबल रखा है, रीजनेबल रखा है। हमारे किसान भाई को ये मशीन हम मात्र अड़तालीस हज़ार रुपये में उनके घर तक डोर डिलीवरी पहुंचाएंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवरी का चार्ज रहता है, बिल्कुल फ्री रहता है। घर तक उन्हें फ्री आएगी मशीन का सिर्फ आपको अड़तालीस हज़ार पे करना है और बाकी हमारे पे छोड़ना है सब।
तो भाई इसमें कोई सब्सिडी भी मिलेगी?
हमारी जितने भी एग्रीकट की एवीएस इंटरनेशनल की जितने भी मशीनें हैं वो सारी गवर्नमेंट टेस्टेड है, गवर्नमेंट अप्रूव्ड है। आप अपने स्टेट वाइज अपने हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट में सब्सिडी का प्रावधान पूछ सकते हैं, वहाँ से प्रोसीजर जान सकते हैं और मशीन में मिलने वाली सब्सिडी प्राप्त कर सकते हैं।
अच्छा भैया, एक चीज़ और, जैसे छोटी मशीन में आजकल बहुत दिक्कत आ रही है स्पेयर पार्ट्स की और मेंटेनेंस की, और बहुत मशीनों में ऐसी दिक्कत भी आ रही है कि एक बार डिस्पैच हो गई और बाद में कोई लेना देना नहीं है, तो उस बारे में क्या कहेंगे आप?
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
आफ्टर सेल सर्विस के बारे में क्या कहेंगे?
देखिए सर, जब एक कंपनी आती है मार्केट में तो उसकी जो पहचान होती है वो आफ्टर सेल सर्विस से ही बनती है। हमारी एग्रीकट का जो फीडबैक हमारे कस्टमर्स, हमारे फार्मर भाइयों ने दिया है, वो हमारी आफ्टर सेल सर्विस को ही ध्यान में रख के दिया है। अब तक का जो फीडबैक हमें मिला है हमारे किसान भाइयों से, हमारी आफ्टर सेल सर्विस की तारीफ़ें हैं। हम अपनी आफ्टर सेल सर्विस सबसे टॉप पे रखते हैं। इसमें हमारा कॉल सर्विस एंड कॉल का भी पोर्टल है, जिसमें हमारे फार्मर भाई जो भी हमसे मशीन लेता है, महीन हफ्ते में दो बार तो उन्हें कॉल जाता ही है, जिससे हम मशीन के फीडबैक का पता करते हैं कि मशीन कैसी चल रही है, क्या दिक्कत तो नहीं है, उन्होंने सर्विस टाइम पे करी है। रही बात छोटी मशीन में आने वाली प्रॉब्लम्स की, तीन तरह की प्रॉब्लम्स हमारे फार्मर्स जो हमारे किसान भाई हैं वो फेस करते हैं। थका देने वाली वाइब्रेशन, स्पेयर पार्ट्स की अवेलेबिलिटी, और एक होता है कि कुछ कंपनियां डोर डिलीवरी कह देती है, वो नहीं दे पाते, और जैसे आफ्टर सेल सर्विस आपने कही है। हमारी मशीन का सब्सिडी से अलावा हम इसका गवर्नमेंट के थ्रू क्वालिटी टेस्ट भी कराते हैं कि जब आप देख सकते हैं मैकेनिकल वाइब्रेशन टेस्ट, तो ये इसमें हमने अलग-अलग टाइप की क्वालिटी टेस्ट करा रखे हैं, जिससे मशीन की अव्वल क्वालिटी का पता चलता है, क्वालिटी चेक का पता चलता है। फार्म हमारे किसान भाइयों को मशीन के मेंटेनेंस को लेकर, मशीन की वर्किंग को लेकर कोई प्रॉब्लम ना आए, इसलिए अलग से क्वालिटी टेस्ट कराया गया है। साथ ही साथ स्पेयर पार्ट्स की पूरी अवेलेबिलिटी, पूरा रिजर्व हमारे पास रहता है। जैसी मशीन आपके पास पहुंचेगी, एक साल की वारंटी मशीन की चालू हो जाती है। एक साल में कोई भी स्पेयर पार्ट में दिक्कत आती है, आपका तुरंत डिस्पैच करा जाएगा। स्पीड पोस्ट से लगभग 24 से 48 घंटे में आपके पास स्पेयर पार्ट पहुंचाया जाएगा। रही बात एक मेजर जो प्रॉब्लम आती है डोर डिलीवरी की, आपके घर तक मशीन पहुंचाई जाएगी, आपको कुछ नहीं करना है, अपने घर पे बैठे रहना है, आपको कहीं नहीं जाना है, मशीन को देखने की भी ज़रूरत नहीं है, आपके घर के बाहर मशीन पहुंची पाएगी। लगभग 4 से 7 दिन का टाइम पीरियड रहता है, लोकेशन वेरी करता है। कश्मीर टू कन्याकुमारी जहाँ पे भी होंगे वहाँ तक मशीन की डिलीवरी कराई जाएगी।
दर्शकों, ये थे हमारे साथ में शिवम भाई एग्रीकट कंपनी से, जिन्होंने हमें अपनी शानदार पावर वीडर दिखाई। मैं आशा करता हूँ आपको इनके द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।